हलो एवरिवान, वेलकम बैक टो माई चैनल, आज के अपनी इस वीडियो में मैं चार लोगों के बहुत ही पॉजिटिव रिस्पॉंस आपके साथ शेयर कर रही हूं, जिनको कमर में तकलीफ थी, स्लिप डिस्कुस रिलेटेड प्रॉब्लम थी, उनके अलग-अलग एक्सपी ये टीना कमर जी का है, जिन्होंने अभी रिसेंटली ही ये मुझे कमेंट चोड़ा था, ये रिखती है कि शवाना मैम ठीक कहती है, उम्मीद नहीं चोड़नी चाहिए, मेरे को तीन साल से इसलिप डिस्क थी, और मैंने टैन डेज में ठीक की है, मैंने ये मैम की दवाई न ठीक करते हैं, तो यहां पर मैं टीना कमर जी का सबसे पहले कमेंट इसलिए भी शेयर कर रही हूं कि जो लोग होपलेस होते हैं और कुछ लोग बहुत ही डिसपॉइंट हो जाते हैं, हर चीज मतलब जो भी उनको अब तक मिली है, उससे डिसपॉइंट हो जाते हैं, लेकिन कब किस की चीज से, किस दवा से, किस ट्रीटमेंट से आप रीकवर कर जाओगे, आप सोची नहीं सकते हो, है ना, और ये चीज कोई बता भी नहीं सकता है, तो आपको, जो लोग मतलब होपलेस हो जाते हैं, वो लोग उम्मीद ना छोड़ें, और इसलिए मैं कहती हूँ, क्योंकि मैं उस चीज को मानती हूँ, और मैं खुद उस चीज का एक एक एकजामपल हूँ, कब किस चीज से आपको रिलेफ आजाय कोई नहीं कह सकता है, और ये प्रॉब्लम है ही ऐसी, कि आप लोगों को मतलब ट्राइ तो करना पड़ेगा, ठीक है, होपलेस होके छोड़ में गया है, यही मिरकल होता है, जिन लोगों को समझ नहीं आता है, जो लोग सोचते हैं कि कुछ तो खराबी है सामने वाले के इलाज में, लेकिन ऐसा नहीं होता है, कब किसको किस चीज से रिकवर हो रहा है, कौन सी बाड़ी के कंडिशन है, और क्या ट्रेटमेंट अपला सा मैं इंक्लूड करूँगी, कि हैवी बजन उठाने से बचेगा, जब आपको रिकवर होता है, उस टाइम पे आपने ध्यान रखना है कि दोबारा यह प्रॉब्लम ना हो, तो उसलिए एकलगातार जूख के काम करना, या जटके से अपने आपको बचाना और हैवी बजन स आई होप अब सब बहतर हो, अगला मैं जिनका शेयर कर रही हूँ, ये हैं परी रानी और इंस्टाग्राम के थरू मेरी इन से बात होती है, और मैंने पिछले दिनों भी इनका एक्सपिरियन्स शेयर किया था, जब इनको रिलीफ आना स्टार्ट हुआ था, अभी रिसेंट दुखन है, हलकी और हलका खिचाव है, नसो में पिंडली और पैर में थोड़ा टाइट पन है, मुझे लगता है दीदी कि आपकी दुआ से मैं बहुत जल्दी ठीक हो जाओंगी, जो थोड़ी दिक्कत रहे गई है, पहले मैं भी यही सोचती थी, कि मैं ठीक नहीं हो पाओ यह सब लोग जादा तर जो बहुत लंबे टाइम से प्राब्लम में होते हैं उनको ऐसा ही लगता है, और यह इनको भी काफी टाइम हो गया था, तो यह लिख रही है कि मुझे भी ऐसा ही लगता था, कि मैं ठीक नहीं हो पाओंगी, पर मुझे उमीद बढ़ गई है, कि मैं करें, तो जितना हो सके आपको करना है, अपना थोड़ा से दिमाग भी यूज़ करना होता है, ठीक है, तो इन्होंने लिखा है कि मैं बच्चों को समालने में थोड़ी दिक्कत होती है, और इसलिए शायद इनको अभी कुछ प्राब्लम्स अभी बाकी है, और इतनी भी जल रिलीफ नहीं हुआ, तो इन्होंने युनानी मेडिसन ट्राइ की है, और प्रिकॉशन्स और मसाज और सकाई, जो मैं बताती हूँ, बिल्कुल एक्च्वल उसी तरीके से, ठीक है, प्रिकॉशन्स के बिना किसी भी तरह के चाहिए ट्रीट्मेंट लो आप, प्रिकॉशन्स के बारे में जानकारी नहीं है हमें, और तब हम ये गलतियां करते हैं, तो इसलिए ध्यान रखे, आगे इन्होंने लिखा है, पर मैं सारे काम करती हूँ, बहुत धन्यवाद, बहुत ध्यान से करती हूँ, और इन्होंने लिखा है, मसाज और सिकाई, दोनों टाइम करती लेप का यूज मैंने इसलिए नहीं कर रही क्योंकि गर्मी बहुत ज्यादा हो रही है तो यह मसाज और सिकाई करते हैं काम करते हैं अपना और बहुत ध्यान से करते हैं और सिरफ वही चीज़ें में बोलती हूं काम तो मैंने भी किया है बस थोड़ा सा एहतियाद रखनी है अपने दिमाग को यूज करना है गलती नहीं करनी यह नहीं सोचना कि एक बार जुकने से क्या होगा कुछ नहीं होगा तो एक बार जुकने से प्रॉब्लम हो जाती है इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखिए या लगातार बैठने से हो जाती है लगातार खड़े होने से य तो उसका ध्यान रखिएगा मैं खुश हूँ कि जो लोग भी रिकवर कर रहे हैं मैं जानती हूँ कि एक बंदे का भी अगर लाइफ में थोड़ा सा भी चेंज आता है वो दर्द वो टेंशन उस चीज़ से अगर कोई निकल पा रहा है तो मैं सैटिसफाइड हूँ इस चीज़ से की चलो किसी को भी आराम तो हो रहा है और उमीद करती हूँ कि जब कोई ठीक होता है तो वो दूसरों को भी बताए कि आप ये गलतिया ना करें और आप ये कर सकते कि भी अपने आपको ठीक कर सकते हैं अगर कोई इस सिचुशन में मिलेगा बस हाथ बढ़ाना है दूसरे के हेल्प करनी है ताकि आपको जो है रिकवरी हो रही है वो दूसरों को भी वैसे ही उतने ही अच्छे रिजल्ट मिल सके हैं अब जिनकर में एक्सपिरियंस आप लोगों की सामने शेयर कर रही हूँ इनका नाम कहकशा है और इंस्टाग्राम की थरो ही हमारी बात हुई है इनको काफी टाइम हो गया था इनको इस दिक्कत में काफी प्रॉब्लम में थी हाँ इनको एक जो सबसे बड़ी तकलिफ थी यह थी कि दर तो था ही बेहिसाब लेकिन इनको टाइलेट बार-बार आता था मतलब पेशाब की शिकायत थी और बार-बार आती थी शिकायत मतलब इस चीज़ से प्रॉब्लम से वो गुजर रही थी उसमें इन्होंने लिखा है कि युरीन में अब युरीन में अब कुछ आराम मिला है पहले जो बार-बार आता था कुछ टाइम बढ़ गया है माशालला से आप दो घंटे पर जाते हैं अल्ला का शुकर है और आपकी मेरवानी सब अल्ला का शुकर है जी कुछ आराम है पहले से दर्द में भी चलिए मैं बस ये उमीद करती हूँ कि सब अच्छे हूँ सब तंदरुस्त हूँ जल से जल जो भी तकलीफ में किसी भी तरह की तकलीफ में हो और सब के लिए दुआ कीजिए आप बस अपना एहतियातर की साथ चलिए मैं जानती हूँ फैमिले की जिमेदारी जब ऐसे पेशन्ट के उपर होती है जो खुद मरीज है यहां पर मैं बता दू कहकर शाजी के हस्बिन भी पैरलाइजड है और बच्चे छोटे हैं उनकी तो वो कितनी स्ट्रगल कर रही है अपने लाइफ में इसका कुछ कुछ हिसा ही हम सोच सकते है पर वो हिम्मत कर रही है और उनकी हिम्मत को सलाम है आप अपना ख्याल रखिए और इन्शालला जल से जल आप सब सहत बंद होंगे यह नेक्स्ट जो एक्सपिरियंस है तो मैं उनको भिजवा देती हो अगर किस यह को क्या हो तो मुझे इस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते है ठीक है तो इन्होने मैडिसन मंग वाई थी जो मैंने बताई थी कि मैंने ली है वही मैडिसन ट्राइ कि है पर मैं यह कहूंगे अगर कोई लेना चाहता है तो वो किसी हकीम से या किसी से कंसर्ट करके युनाइन डॉक्टर से आप मैडिसन ले सकते हो ठीक है तो इन्होंने अभी तीन दिन ही हुए हैं लेते वे इनको मैडिसन और प्रिकॉशन्स और मसाज ये सिखाई ये पहले से कर रही हैं तो अभी इन मैडिसन में लिखाई कि मैम जो दवाई भीजी थी आपने मुझे रिसीव हो चुकी है और तीन दिन हो गए उसे यूज करते हुए दर्द बहुत हद तक कम हो गया है और अब जो दर्द बच गया है वो भी बहुत जल्दे ठीक हो जाएगा थैंक यू थैंक यू जी वेलकम most welcome आपको मैं एक चीज बता दूँ कि किसी किसी को ना किसी भी treatment से एकदम relief हा जाता है पर किसी को नहीं आता है तो ये चीज confused मत हो येगा तभी भी कि हमको देर में क्यों हो रहा है या हमको आराम क्यों नहीं हो रहा है दूसरी बात है कि कुछ बहुत sincerely precautions follow करते हैं immediate समझ जात या फिर फैमिली के जिम्मेदारी की वज़े से खासकर लेडीज काम को अवाइट नहीं कर पाती हैं तो प्रेकॉशन्स नहीं कर पाती हैं इस वज़े से भी किसी को रिलीफ लेट होता है मैंने आपको रेसेंटली एक भीया का शेयर किया था उनको एक साल में जाके 80% रिलीफ काम अलग है तो इसलिए कनफ्यूज नहीं होना है और बहतर हो कि आप किसी से कंसल्ट करके लो तो आपकी जो दूइदा है जो आपका डर है वो भी आपका दूर है मेरे यह कहना है हमेशा ध्यान रखे बाकी जो मेरे से हेल्प होती है मैं हमेशा करती हूँ ऐसे कोई बात न ना उन से पर एक चीज़ और मैंशन कर दूँ कि कुछ लोग मतलब बिना वजह कि सवाल बार बार रिपीट करते हैं और इतना टाइम नहीं होता है मेरी भी अपनी लाइफ अपने बच्चे है अपना फैमली है हाना मेरा अपना काम भी है तो और और बहुत सारे लोगों के म मतलब जो बिल्कुल आपको समझ नहीं आ रहा है खाले वोई पूछे है चुड़ चुड़ी चीज़ों के लिए मैसेज मत किया करें मुझे भी अच्छा नहीं लगता है कभी-कभी मैं भी इरिटेट हो जाते हूं आप जानते हैं कि हर कोई इनसान अपने काम को पहले देख जरूर अम में जानती हो कि दर्द में हैं तकलीफ में लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप किसी को मतलब नाजाइस परिशान भी ना करें बस कहने का मतलब यह हर किसी की बात नहीं कर रहे हूं कुछ पैसिफिकले ऐसे लोग होते हैं जो चाहते हैं कि हम ठीक हो जाएं ले इसे पूछने वाले होते हैं कि हम क्या करें तो प्लीज मैं नहीं बता सकती अपने आसपास सर्च करें अपने इदर उदर ढूंडें आपको जरूर कोई अच्छे हकीम या युनानी डॉक्टर मिल जाएंगा अगर कोई युनानी माडिसन लेना चाहता है तो I hope कि आप भी जल्द रिकावर करें आप अपना ध्यान रखिएगा प्रिकॉशन्स में छोट मत डालिएगा कि आप सोचें कि मैं ठीक हूं क्योंकि डिस्क को सैट होने में टाइम तो लगता है और ये मैं सिर्फ अपने एक्सपिरियंस से कह रही हूं आप इस चीज के लिए आप कुछ कि सकते हैं जो आपको बहतर लगे लेकिन मैं ये सब के लिए कह रही हूं कि आपने प्रिकॉशन्स छोड़ना नहीं है जो चीज़े मैंने की हैं अपने लाइफ में अपने आपको ठीक करने के लिए वो मैंने अल्रेडी बता रखी हैं और उसे की बेस पर मैं आप लोगों को स से मुझे सक्सेस मिली और कितना फेलियर मिला है तो इसलिए अपना एहतियात रखके चलिए ताकि आप आगे वो चीज़ें न चेलें जो मैंने चेले थी या अब मैं आप लोगों की सवाल ले रही हैं जो आप लोगों ने मुझे से रिसेंटली पूछे हैं जिनमें सबसे पहला सवाल सागर जी का है जिन्होंने पूछा है मेरा भी L4, L5 का नस दब गया है कमर से लेकर पैर तक बहुत कमजोरी लगती है और बैटने में बहुत प्राब्लम होती है बैट नहीं पा रही हूं इसके लिए क्या करूं तो देखिए I hope कि आपने सबसे पहले neurologist या neurosurgeon क को दिखाया होगा और अपना treatment वहां से लिया होगा अगर नहीं लिया है तो प्लीज neurosurgeon को दिखाए ठीक है सबसे पहले उनको दिखाए और अपनी MRI कराएं correct problem पता होनी चाहिए कुछ लोगों को न आइधर उदर जाके जो medicine ले लेते हैं कमर दर्द की तो उनको बता देते ह जो भी जो भी जनरली जानते हैं मुद बता देंगे कि नस्दभी है तो वो उसका treatment लेते रहते हैं लेकिन actual में problem कुछ और भी हो सकती है तो इसलिए neurosurgeon को दिखाना बहुत जरूरी है ठीक है दूसरा कमर से लेकर पैट तक कमजोरी लग रही है तो मुझे लगता है कि हाँ प्रॉब्लम हो सकती है तो अब भी जब तक आप treatment स्टार्ट नहीं करते हो ध्यान रखे कि जुकना वजन उठाना नीचे बैठना सीडियां चड़ना और टू विलर का जो यूज है वो बिल्कुल बंद करना है आपने ये काम बंद करिए खटाई चावल आलू ठंडी चीज आप उसको देखें कश्मेरी लैसन और तिल के तेल को पका कर मसाज करनी है नीचे टेल बून से सिर्की दिशा में हाथ ले जाना है वाबस नहीं लाना है इस तरीके से मसाज करिए 10-15 मिनिट मसाज और 20-25 मिनिट सिकाई दिन में तीन बार ये भी करिए इससे आपको काफी ह बेल्ट में लेगी जो आप कहरे हो ना कि पैरों में कमजोरी मैसस हो रही है मैं इस मुझे बिरकुछ सेम होता था ठीक है तो उस चीज को दूर करने और खड़े होते ही डबल सपोर्ट वाली बेल्ट जरूर लगा लें क्योंकि वह आपको ताकत थोड़सा आपको सपोर्ट देगी ताकत तो नहीं देगी पर सपोर्ट देगी कि आप खड़े हो सके हैं मैं जानती हूं कि कमजोरी कितनी बुरी लगती है ठीक है वो कर लें इसके अलावा अगर आपने ये सब चीज़े ट्राई कर ली हैं आप ऐलोपैथिक ट्राई कर चुके हो तो फिर आप आईरव आप समझ गए हैं अगला सवाल पूनम कालरा जी का है जिन्होंने पूछा है कि मैंने अलोपैथिक आईरवेधिक मैडिसन ली हैं एक्यूपंक्चर की बारे में या कोई और थेरेपी बताएं जिससे हीलिंग हो प्लीज मैं जॉब पे नहीं जा पा रही हूं पूनम जी आप अभी भी मैडिसन कंटीन्यू कर रही हैं या नहीं कर रही हैं मैडिसन जरूर कंटीन्यू करिए चाहे वो आप किसी भी तरीके की मैडिसन ले रहे हो वो करिए आपको अक्यूपंचर के बारे में मैंने सबसे पहले जिनका शेयर किया है उन्होंने अक्यूपंचर के ब तो यह कोई नहीं बता सकता है कि किस से आपको कब रिलिफ आ जाए, तो सबी चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन आपके उपर अपलाई होने के बाद वो आपकिस शरीर के लिए काम करती है या नहीं करती है, ये आपको एक्स्विजिंस करने के बाद ही बता चलेगा, I hope आप समझ पाए हैं कि आपको precautions तो मैंने बताई दी हैं already, वो आपको apply करने हैं, medicine लेनी हैं, और जो therapy आपको easily मिले, जो आप afford कर सकते हैं, वो करिए, वरना घर पे जो massage और सिकाई मैंने बताई हैं, और जिस तरीके से बताई हैं, वो भी आप करके देख सकते हूं, तो और सा support की belt लगाई है, precautions के साथ जाए हैं, अगर आप ड्यूटी जाना चाते हैं, और महाँ पर धिहान रखिए, बीस-पच्छिस मिनट से जादा एक position में मत रही हैं, मतलब अगर आपको बीस-पच्छिस मिनट जादा हो गए हैं बैठे वे, तो पांच मिनट का rest, या तो आप walk क पाएगी, otherwise आप मुझे इंस्टाग्राम पर message कीजिए, मैं बात करूंगे आप से, अगला सवाल लोकेश शर्मा का है, और इन्होंने लिखा है, मुझे लोवर बैक में burning होती है, और ये slowly knee तक आती है, तो लोकेश जी, ये of course मुझे लगता है कि आपकी नस जो नर्व होती ह कमर में, लंबर में, वहाँ पे अगर कोई problem है, तो उसकी वज़स से वहाँ पे burning मतलब वहाँ से start होती है, pain भी हो सकता है, किसे को burning भी होती है, तो आपको immediate अपने neurologist या neurosurgeon से consult करना चाहिए, और अपने treatment को start करना चाहिए, और बस यही request है कि अगर आपको ये शक भी हो कि म बढ़ेगी नहीं, ठीक है, और ये जल से जल recover हो सकती है, तो घबरानी की ज़रूरत नहीं है, बहुत सारे patient ऐसे हैं, जिनको burning थी, किसी को हाथ में थी, किसी को पैर में थी, किसी को कमर में थी, तो ठीक हो जाती है, ठीक है, लेकिन treatment, सही treatment, सही precautions, आप जरूर लें और massage और स सकते हैं अपने साथ, अगला सवाल ये पूछा है, परीधी हैं, शायद पारती हैं, पारती हैं, खेर, इन्होंने पूछा है कि मुझे युनानी medicine से काफी आराम है, और तीन मन्त हो गए हैं दवाई लेते हुए, लेकिन कभी-कभी दर्द बढ़ जाता है, और कभी कम हो जा सकते हैं और पीरिध्त के ळिरों में दर्द और स्वैलिंग बार जाती है ऐसा कि होता है, दो हमारे जो जो जनरेटिव ऌरिफ्ट औरन्स हैं वो लंबर से ही उन्मे बलड जाता है, जो लंबर् वाली जो नससे होती है, महीं से जाता है, और जब लंबर में प्रॉब्लम होत तो पीरिट्स में भी डिस्टरबेंस आती है, मतलब उसमें अदिकत होती है, और जहां तक कमर दर्द की बात है, जब आपको स्लिप डिस्क है, तो मैं उस चीज से गुजरी हूँ, मैं जानती हूँ कि पीरिट्स के टाइम पे कमर में भी दर्द बढ़ जाता था, ठीक है, तो बढ़ जाता है, तो उसमें बहुत सोच समझ की ही ध्यान में रखा जाता है, जब भी आप छोटी से गलती करेंगे, तो वहां पे आपको दर्द बढ़तावा महसूस देगा, तो जो प्रिकॉशन्स में गलतियां होती है, उनकी वज़े से ही दर्द अकसर बढ़ता है, या खाने की, आप इसमें खाने को भी इंक्लूड कर सकते हो, बहुत सारे आपको मेरे वीडियो में कमेंट मिल जाएंगे नीचे, जो लोग बताते हैं कि हमने चावल खाया, तो हमें अगले दिन दर्द नजर आगया, बढ़ावा गया, हमने दही खाली तो हमें दर्द बढ़ तो खटाई हो चाहे ठंडी चीज़ें, आप कोड रिंग पीलो, उसी से पेन बढ़ जाता है, इंक्रीज हो जाता है बहुत, क्योंकि जो ठंड़क है वो नसो को, या बलड को, मतलब ठंड़ा करेगी ना, तो फिर वो फ्लो अच्छे से नहीं होगा, वो फ्लो अच्छे से हो जाना है, अगर आपको रिलीफ आ रहा है, तो केरलेस नहीं होना है, बलकि इत्यान से अपने काम को अंजाम देना है, हर काम को कर सकते हैं, लेकिन एहतियात के साथ ही करना है, अपना ख्याल खुद रखना है, तो बस आज के लिए इतना ही, उमेद करती हूँ कि मेरी उमेद है, यही एक इच्छा है, कि सबस्वस्त हो, और एक रिक्वेस्ट और भी है, कि जो लोग मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करते हैं, तो कुछ लोगों को लगता है कि यह फेक है, यह डाउटफुल हो सकता है, तो प्लीज वो जो मेरी वीडियोज हैं, जो अगर व बस इतना ही कहना है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, जो लोग तकलीफ में हैं, उन तक शेयर जरूर करिएगा, अपना बहुत सारा धियान रखे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में,